दोस्तों अगर बात करें बॉलिवूड फिल्म इंडस्ट्री की एक ऐसी जोड़ी की जो अपनी जोड़ी को लेकर सबसे ज़ादा विवादित रही है तो हमारे जहन में सबसे पहला नाम अभिनेतरी प्रियंका चोप्रा और निक जोनस का आएगा अभिनेतरी प्रियंका चोप्रा ने अपने से 10 साल छोटी हॉलिवूड आक्टर निक जोनस के साथ घर बसाया है लेकिन 10 साल का अंतर होने के बावजूद भी एक खुबसूरत जोड़ी बॉलिवूड की टॉप जोड़ियों के लिस्ट में शुमार है जो एक दूसरे से बे इ पसंद नहीं करेंगे जी हाँ अभिनेतर निक जोनस अपनी लाइफ पार्टनर प्रियंका चोप्रा की कुछ चुनिंदा फिल्मों को देखना बिलकुल भी पसंद नहीं करते बहले ही इन फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर ताबर तोड कमाई की हो तो इसलिए आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको प्रियंका चोप्रा की उनी चुनिंदा फिल्मों के बारे में बताने वाले हैं जिसे निक जोनस बिलकुल भी देखना नहीं चाहते तो चलिए जानते हैं कौन सी हैं वो फिल्में जी हां साल 2008 में आई सूपर हिट फिल्म लव स्टोरी 2050 उनी फिल्मों में से एक है जुसे अभिनेता निक जोनस बिलकुल भी देखना नहीं चाहते और इसकी पीछी की वज़ाए यही है कि इस फिल्म में अभिनेतरी प्रियंका चोप्रा अपने एक्स बॉइफ्रेंड हर्म जी हां साल 2004 में आई फिल्म एतरास को देखना निक जोनस बिलकुल भी पसंद नहीं करते हैं अभिनेतरी प्रियंका चोप्रा की अधिकतर फिल्मों को पसंद करने वाले निक जोनस साल 2014 की आई ब्लॉग बस्टर फिल्म गुंडे को देखना बिलकुल भी पसंद नहीं करते हैं और ऐसा इसलिए क्योंकि इस फिल्म में प्रियंका चोप्रा को कई तरह के किसिंग और इंटिमेट सीन करते हुए देखा गया था जिसके चलते प्रियंका चोप्रा को असल लाइफ में भी दर्शकों की नकारात्मक प्रतिक्रियाओं का सामना करना पड़ा था इस बात से तो सब भी वाकिफ हैं कि बॉलिवूर इंडस्ट्री के हैंसम हंक कहे जाने वाले अभी नेता जौन एबरहम और प्रेंका चोप्रा का लव रिलेशन कितने लंबे समय तक रहा था इस जिसके बारे में जानने के बाद से ही निक जोनस जौन एबरहम से नफरत करने लगे थे और एक यही वज़ा रही कि निक जोनस आज भी अबनीतरी प्रेंका चोप्रा और जौन एबरहम की सूपरेट फिल्म सलाम ए इश्ग को देखना बिलकुल पसंद नहीं करते तो दोस्तोर प्रेंका चोप्रा की इन चार सूपरेट फिल्मों में से आपकी फिल्म कौन सी है आप हमें उस फिल्म का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही फिल्म इंडस्ट्री से जूरी ऐसी और धमाकेदार कबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले